Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे Zeegold strong capsules के बारे में। इस video में जानेंगे Zeegold strong capsules की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी composition क्या है, इसके benefits, use, dose, side effects और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको Zeegold strong capsules की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, यह एक डेली न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है। यह जी लेबोरेटरीज कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो एक सौ पचहत्तर रुपया है। एक सौ पचहत्तर रुपया में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। इसके एक स्ट्रिप में पंद्रह कैप्सूल आता है, आप देख सकते हैं। जैसे देखिए, यह ये हो गया हमारा Zeegold capsule का एक स्ट्रिप। इसके अंदर 15 कैप्सूल आता है, आप देख सकते हैं कैसा है। 15 कैप्सूल का एक पत्ता आता है। और इसकी composition की बात करें तो ये इसके अंदर multivitamins और मल्टी मिनरल्स है। तो Vitamins की बात करें तो इसके अंदर पहले जो है जिंसेंग एक्सट्रैक्ट पाउडर है, पाउडर फॉर्म में है, जो इसे इसमें भरा हुआ है, जो कैप्सूल में है पाउडर फॉर्म में भरा हुआ है। और ये जो है बयालीस पॉइंट पाँच मिलीग्राम है। और विटामिन ए जो है पच्चीस सौ इंटरनेशनल यूनिट है। विटामिन बी वन एक मिलीग्राम है, vitamin B two one point five milligram है, विटामिन बी थ्री टेन मिलीग्राम है, विटामिन बी फाइव फाइव मिलीग्राम है, विटामिन बी सिक्स वन मिलीग्राम है, विटामिन बी ट्वेल्व एक माइक्रोग्राम है और विटामिन सी पचास मिलीग्राम है, विटामिन डी थ्री दो सौ इंटरनेशनल यूनिट है, विटामिन ई पाँच मिलीग्राम है, फॉलिक एसिड zero point one five milligram है, एल एल आर जी नाइन जो है ये पच्चीस मिलीग्राम मिल जाएगा। और इसके अंदर मिनरल्स की बात करें तो कैल्शियम जो है पचहत्तर मिलीग्राम मिल जाएगा आपको, फास्फोरस जो है अट्ठावन मिलीग्राम मिल जाएगा, अंठावन मिलीग्राम मिल जाएगा, फेरस फ्यूमरेट तीस मिलीग्राम, जिंक जो मिलेगा आपको दस मिलीग्राम मिल जाएगा, मैग्नीशियम तीन मिलीग्राम, पोटेशियम दो मिलीग्राम, मैग्नीज जो है जीरो पॉइंट फाइव मिलीग्राम, कॉपर जो है जीरो पॉइंट फाइव मिलीग्राम और आयोडीन जीरो पॉइंट वन मिलीग्राम मिल जाएगा। तो ये इसकी composition है। और इसकी benefits की बात करें तो इसके अंदर जिंसेंग है जो कमजोरी दूर करता है, शारीरिक और मानसिक क्षमता को बढ़ाता है, स्ट्रेस लेवल को कम करता है, बॉडी की बाहरी संक्रमण से, इन्फेक्शन से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है यह तथा साथ में गहरी नींद भी लाती है। अगर किसी व्यक्ति को अच्छी नींद नहीं लगती हो, शरीर में थकान सा रहता हो, स्ट्रेस लेवल कम हो जा, हो गया हो, आ, तो उसे फुर्ती नहीं रहता हो, तो ये जिनसेंग इसमें है जो जिनसेंग उसको पूरा करता है।
और इसके अंदर विटामिन ए है जो स्किन और आंखों को हेल्दी रखता है। विटामिन बी वन जो है कार्बो कार्बोहाइड्रेट्स के मेटाबॉलिज्म में हेल्पफुल रहता है तथा हार्ट ब्रेन को हेल्दी रखता है। आ, हमारे हार्ट को और ब्रेन को भी हेल्दी रखता है। इसके अंदर विटामिन बी टू है जो एनर्जी के मेटाबॉलिज्म में हेल्पफुल रहता है और हार्ट और ब्रेन को के फंक्शन को ठीक तरीके से कार्य करने में भी हेल्पफुल रहता है, मदद करता है। इसके अंदर विटामिन बी थ्री है जो फूड को एनर्जी में बदलता है। विटामिन बी फाइव जो है ब्लड फॉर्मेशन, ब्लड बनाने में काफी मदद करता है। विटामिन बी सिक्स ये फैटी एसिड और प्रोटीन के से एनर्जी प्राप्त करने में हेल्पफुल रहता है। और विटामिन बी ट्वेल्व जो है नर्वस सिस्टम को हेल्दी रखता है, खून की कमी को दूर करता है। इसके अंदर विटामिन सी है जो स्किन और मसूड़ों को हेल्दी रखता है, साथ में बॉडी की इम्यूनिटी को भी काफी बूस्ट कर देता है, जिससे आपको कभी भी तबीयत खराब नहीं होता है, आपकी आपके बाहरी जो इन्फेक्शन है वो नहीं हो पाता है। आपको किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन या वायरल फीवर या आ, किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन जो होता है आ, या एलर्जी आपको नहीं होता है, सर्दी खांसी जुकाम कोई भी प्रॉब्लम आप पे असर नहीं करता है। आपको ये ऐसे ये जो है विटामिन सी जो है आपकी प्रतिरोधक क्षमता को काफ़ी बढ़ा देता है, जिसके कारण आपको आपकी बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, जिससे आपको जल्द कोई बीमारी नहीं होता है। और इसके अंदर विटामिन बी थ्री और बिट इस और इसके अंदर विटामिन डी थ्री है जो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन में, और इसके अंदर विटामिन डी थ्री है जो कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन में हेल्पफुल रहता है, हेल्पफुल रहता है। और इसके अंदर विटामिन ई है जो एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट का कार्य करता है, जो फ्री रेडिकल से भी बचाता है और आपको स्किन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहता है, आपको हेयर में भी काफ़ी मदद करता है, बालों के ग्रो में भी काफ़ी मदद करता है। इसके अंदर फॉलिक एसिड है जो ब्लड फॉर्मेशन में हेल्पफुल रहता है, मदद करता है और स्किन को भी हेल्दी रखता है। इसके अंदर एक एक्स्ट्रा benefits के लिए एक और चीज दिया गया है एल आर जी नाइन। ये शरीर में अनेक कार्य करता है, जख्म को, घावों को भरने में मदद करता है, किडनी को बॉडी से अपशिष्ट पदार्थों को निकालने में काफी मदद करता है, यानी हमारे बॉडी से बेकार पदार्थ जो जहरीले पदार्थ होते हैं हमारे बॉडी में, उसको किडनी को मदद करता है ताकि वो किडनी जो है फास्ट उसको निकाल सके हमारे बॉडी से। और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है ये एल आर जी नाइन। और ये जो है सूजन को कम करता है, ब्लड के प्रवाह में भी सुधार लाता है, ब्लड फ्लो फ्लो में भी काफ़ी मदद करता है, ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल रखता है, हार्ट के लिए भी काफ़ी फायदेमंद रहता है, पुरुषों में यौन क्रिया में सुधार रखता है और सुधार करता है, सेक्सुअल पावर को भी बूस्ट करता है, बढ़ाता है। सीने में दर्द जो होता है उसको भी काफ़ी ठीक कर देता है ये एल आर्जिनाइन। ये आर्टरी रोग के ट्रीटमेंट में भी काफ़ी मदद करता है और पाचन तंत्र को भी स्ट्रॉन्ग करता है। बार बार सर्दी जुकाम, जिन व्यक्तियों को बार बार सर्दी जुकाम होता है उसमें ये एल आर्जिनाइन जो है काफ़ी हेल्पफुल रहता है। और इसके अंदर जिंक जो है स्किन को हेल्दी रखता है, जख्म भरने में भी ये भी मदद करता है। और तो और हमारे जो पिंपल्स होते हैं उसमें भी काफ़ी हेल्पफुल करता है। इसके अंदर फास्फोरस है जो बोन्स हड्डियाँ जो है दांतों, दांत और मसूड़ों को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है, हड्डियों को स्ट्रॉन्ग रखता है, मजबूती प्रदान करता है, ज्वाइंट को हेल्दी रखता है। इसके अंदर आयोडीन है जो थायराइड के, के पेशेंट में काफ़ी मदद करता है, थायराइड के हेल, को हेल्दी रखता है। और इसके अंदर फेरस फ्यूमरेट है जो हीमोग्लोबिन बनाता है, हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन में काफ़ी मदद करता है, जो बॉडी में ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन है हमारे बॉडी में कोशिकाओं, हमारे बॉडी की कोशिकाओं में ऑक्सीजन को पहुंचाता है। और इसके अंदर मैग्नीशियम है जो स्ट्रेस को कम करता है, स्ट्रेस लेवल को कम करता है और एनर्जी को बिल्ड करता है। इसके अंदर मैग्नीज है जो बोन स्ट्रक्चर और को हेल्दी रखता है और इसके अंदर कॉपर है जो स्किन और हेयर को भी हेल्दी रखता है। इसके अंदर कैल्शियम है जो बोन्स, हड्डियों और दांतों को स्ट्रांग करता है, बनाता है, मजबूती प्रदान करता है। इसके अंदर पोटेशियम है जो मानसिक सतर्कता को बढ़ावा देता है, साथ ही साथ ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल रखता है, कम करता है। और बात करें इसके यूज की तो जैसे कि ये Vitamins, Minerals, जिनसेंग और Antioxidants कैप्सूल्स है, तो ये Vitamins और Minerals की कमी को दूर करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को काफी बढ़ाता है और बॉडी को हेल्दी रखने के लिए भी काफी मदद करता है। ये स्टेमिना को बढ़ाने के लिए भी और हेल्थ, हेल्थ को इम्प्रूवमेंट में भी, इम्प्रूवमेंट में भी इस कैप्सूल का यूज किया जाता है। थकान को दूर करने के लिए और एनर्जी को बरकरार रखने के लिए, बनाए रखने में भी काफ़ी मदद करता है। कमजोरी दूर करता है, ब्लड की कमी हो गया हो तो ब्लड की कमी दूर करता है, यानी ब्लड फॉर्मेशन करता है, यानी हमारे बॉडी में खून की कमी को दूर करता है। पुअर डाइट के कारण अगर जो बॉडी में कमजोरी आ गई है, कुपोषण, कुपोषण के कारण बॉडी में कमजोरी आ गई है, उस कमजोरी को दूर करता है। मानसिक क्षमता को ठीक करता है, बॉडी को हेल्दी रखता है, बीमारियों में फास्ट रिकवरी करता है, ज्वाइंट को, हड्डियों के ज्वाइंट को हेल्दी रखता है, बोन मतलब हड्डियों, दांतों, मसूड़ों को भी स्ट्रॉन्ग करता है, हेल्दी रखता है। ऑपरेशन या सर्जरी के बाद जो कमजोरी आ जाती है बॉडी में, या एक्सीडेंट के कारण जो कमजोरी आ जाती है हमारे बॉडी में, या बीमारियों के कारण जो कमजोरी आ जाती है, उस कमजोरी को दूर करता है, उसमें फास्ट रिकवरी करता है बीमारियों में, जिससे बीमारी जल्दी ठीक हो जाता है। स्किन और आई को, आंखों को और त्वचा को भी काफ़ी हेल्दी रखता है, काफ़ी मदद करता है, अच्छी नींद लाता है, अच्छी सेहत रहता है इस कैप्सूल के यूज करने से।
तनाव मुक्त रखता है ये कैप्सूल और नई ताकत स्फूर्ति लाता है ये कैप्सूल। तो इस कैप्सूल का यूज आप कर सकते हैं अगर आपके बॉडी में ये सारे प्रॉब्लम्स हो तो। और इसके डोज की बात करें तो एडल्ट में या 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्ति हो, बच्चे हो, उसमें एक कैप्सूल डेली यूज करना है। ये आप पानी के साथ ले सकते हैं, दूध के साथ ले सकते हैं या जूस के साथ ले सकते हैं। आप दूध या जूस के साथ अगर आप लेते हैं, मिल्क या जूस के साथ लेते हैं तो काफ़ी और मतलब मदद करेगा, आपकी बॉडी में एनर्जी को बूस्ट करने के लिए ताकत लाएगा। और आप इसे खाना खाने के बाद या नाश्ते के बाद ले सकते हैं। और इसे मेल में ही, ज़्यादातर मेल में ही यूज करिएगा, क्योंकि फीमेल के लिए ऑलरेडी Zeegold वुमेन कैप्सूल आता है, उसका यूज करा सकते हैं। तो आप इसे मेल में ही ज़्यादातर यूज कराने कर सकते हैं, इसे फीमेल में यूज ना करें। फीमेल के लिए Zeegold वुमेन कैप्सूल आता है। और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे दो से तीन मंथ तक यूज कर सकते हैं, लेकिन चाहे तो इसे इससे ज़्यादा भी यूज कर सकते हैं, दो से तीन मंथ से ज़्यादा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको फिफ्टीन डेज यानी पंद्रह से बीस दिन आपको बीच में ब्रेक लेना होगा, आपको स्टॉप करना होगा इस कैप्सूल को। उसके बाद फिर से बीस दिनों के बाद फिर से इस कैप्सूल को यूज कर सकते हैं। और इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो कोई खास साइड इफेक्ट्स नहीं है, फिर भी अगर खाली पेट लेते हैं, इस कैप्सूल का यूज करते हैं तो दस्त लगना, हार्ट बर्न, नोजिया वोमिटिंग, कब्ज की शिकायत, ओवरडोज लेने से कब्ज हो सकता है, हो सकता है कि body skin itching, skin rashes भी देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिले तो आप इस कैप्सूल का यूज करना बंद करें और अपने डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो 12 साल से कम उम्र के बच्चों में इस कैप्सूल का यूज ना करें, प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में इस कैप्सूल का यूज ना करें, और ओल्ड एज ग्रुप के व्यक्तियों में दे सकते हैं, सावधानी से दे, और डायबिटीज के पेशेंट में दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें उपस्थित इंग्रेडिएंट्स से अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी हो तो उस कंडीशन में भी इस कैप्सूल का यूज ना करें। और जहां तक हो इस कैप्सूल का यूज मेल ही करे, फीमेल ना करे। फीमेल के लिए Zeegold वुमेन कैप्सूल आता है, उसका यूज कर सकते हैं। और इस कैप्सूल को यूज करने के बाद अल्कोहल का सेवन ना करें। जिन व्यक्तियों को किडनी, लीवर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो उन्हें विशेष सावधानी के साथ इस कैप्सूल का यूज करना चाहिए। और इस कैप्सूल के साथ अगर कोई दूसरा मेडिसिन यूज कर, कर, करना है तो उसके लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, या इसके साथ कोई अन्य मल्टीविटामिन्स या ताकतकीदवा का यूज न करें, उसके लिए आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। और इस कैप्सूल को यूज करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिए। और इस कैप्सूल का ओवरडोज न ले, यानी ज़्यादा एक कैप्सूल से ज़्यादा प्रतिदिन आपको एक कैप्सूल से ज़्यादा न ले। और इस कैप्सूल को दो से तीन मंथ यूज कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा यूज करने के लिए आपको पंद्रह से बीस दिनों का बीच में ब्रेक लेना होगा, आपको छोड़ना होगा। उसके बाद फिर से यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था Zeegold strong capsule की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपना एक प्यारा सा कमेंट जरूर दीजिएगा। मैं हमेशा इसी तरह का video अपलोड करता रहता हूँ।